नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं रॉयल किसान और मैं हूं आपका दोस्त शिवराज सिंह। साथियों, आज मुख्यतः दो समस्याओं पर हम बात करने वाले हैं, जो कि आप सभी किसान मित्रों की बहुत ज़्यादा क्यूरी आ रही थी। मंडी में आप मिल रहे थे तो हमसे बस यही बात बोल रहे थे, whatsap पर चैटिंग कर रहे हैं, यूट्यूब पर आप कमेंट कर रहे हैं। तो देखो, मुख्यतः समस्या एक तो जो पिपलिया मंडी लहसुन की सबसे प्रसिद्ध और प्राचीन मंडी है पिपलिया मंडी, तो इसमें किसानों को किस प्रकार से समस्या का सामना अभी करना पड़ रहा है उसके बारे में चर्चा करेंगे। दूसरी बात, सोयाबीन के भाव को लेकर कि सोयाबीन के जो भाव है दिन प्रतिदिन गर्त में जाते ही जा रहे हैं। ऐसे में नई जो सोयाबीन फसल है ये भी अब महीने दो महीने में आने वाली है, तो किसानों को बड़ी चिंता होने लगी है कि ये जो नई सोयाबीन की फसल आने वाली है अगर इसका हमें दाम नहीं मिला तो कैसे हमारा घर गृहस्थी चलेगी, कैसे बच्चों की पढ़ाई चलेगी, कैसे आने वाली जो हमारी फसल है उसकी हम खाद ले पाएंगे, उसकी नया बीज ले पाएंगे अगर इसका भाव ही नहीं मिलेगा। तो तमाम प्रकार की जो आपकी जो मुख्यतः दो समस्या के बारे में आज मैं बात करने वाला हूं। और आज की जो बात है किसान मित्रों, आज की जो बात है मैं करने जा रहा हूं मध्य प्रदेश के डिप्टी सीएम जगदीश जी देवड़ा जी से। वो इसलिए उनसे मैं करने जा रहा हूं क्योंकि पिपलिया मंडी जो कि लहसुन की बड़ी प्रसिद्ध मंडी है, जिसको पूरे मध्य प्रदेश में पहचान मिली हुई है, पूरे भारत देश में पिपलिया मंडी को जाना जाता है और अपने यूट्यूब चैनल की वजह से पूरे वैश्विक स्तर पर भी लहसुन जगत में पिपलिया मंडी का नाम गिना जाता है। तो इतनी बड़ी प्रसिद्ध मंडी है, तो इसमें जो किसानों को अभी समस्या का सामना करना पड़ रहा है, तो मैं माननीय देवड़ा जी को इस समस्या से अवगत कराना चाह रहा हूं। और सबसे पहले तो मैं सभी किसान मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं मित्रों कि आपने मुझे इस लायक समझा कि आपकी जो समस्या है मैं जनप्रतिनिधि तक उठा पाऊं। इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और मैं अपने आप को सौभाग्यशाली समझता हूं एक किसान होने के नाते, किसान पुत्र होने के नाते, कि जो किसानों की समस्या है मैं आज रॉयल किसान चैनल के माध्यम से उठाने जा रहा हूं। पर निवेदन बस इतना ही रहेगा किसान मित्रों, ऐसा ना हो कि इस वीडियो के देख के आप छोड़ के चले जाए। वीडियो को पूरा देखिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा, मेरा आपसे निवेदन है। और डिस्क्लेमर मैं दे देता हूं, मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ किसानों की जो समस्या है उनको देवड़ा जी तक लाने का है। किसी भी प्रकार का किसी भी पार्टी को, किसी भी व्यक्ति विशेष को लांछन लगाना या फिर उनको नीचा दिखाने का मेरा प्रयास बिल्कुल भी नहीं है। जो किसानों की समस्या है, बस मैं जो जनप्रतिनिधि है जिन्होंने इस हमने जो जिनको चुना है उनको समकक्ष हमारी समस्या हम सुनाने जा रहे हैं। तो माननीय आदरणीय वित्त मंत्री जी jagdish dewda जी, आपके सामने सबसे पहले तो रखने जा रहा हूं मैं पिपलिया मंडी की समस्या है। आज पिपलिया मंडी में किसान किसान का दुश्मन बना हुआ है। आप सोच रहे होंगे कि भैया ऐसा कैसे? तो सबसे बड़ी, जैसा कि पिपलिया मंडी का मैंने आपको बताया है कि बहुत ही नाम चलता है, यहाँ पर किसानों को अच्छा दाम मिलता है लहसुन का विशेषकर। तो ऐसे में जो हमारे लोकल क्षेत्र के किसान हैं बहुत ज़्यादा परेशान इसलिए रहते हैं क्योंकि जो पिपलिया मंडी है इसमें पूरे मध्य प्रदेश जिले के किसान मित्र आते हैं। उसके अलावा राजस्थान के भी आधे दूधे जिले के किसान पिपलिया मंडी में आते हैं। जहाँ तक मैं जानता हूँ राजस्थान, मध्य प्रदेश, इसके अलावा भी अगर किसी राज्य से अगर पिपलिया मंडी में आते हैं तो किसान मित्र आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो ऐसे में क्या होता है, मंडी जो है काफ़ी छोटी मंडी है भाई साहब, जितनी बड़ी इसका नाम है, जितना प्रसिद्ध नाम है, और जब इस मंडी को देखते हैं तो काफ़ी छोटी लगती है। और छोटी मंडी के अभाव में जो किसान है, जो बाहर वाले किसान हैं, इनको 8-8, 10-10 दिन तक इंतज़ार करना पड़ता है। और उनकी भी मजबूरी है क्योंकि उनको जो अच्छा दाम मिल रहा है, एक अच्छा व्यवस्था है मंडी में जो मिल रही है, तो उनके चलते वो 10-10 दिन तक इंतज़ार कर रहे हैं। ऐसे में भी उनके साथ भी बहुत सारी समस्याएं हो रही है। बहुत सी बार अभी सुनने में आया है कि लहसुन के कट्टे चोरी कर लिए गए, किसी किसान की गाड़ियों के कोई तेल निकाल के चला गया, क्योंकि 10-10 दिन तक पड़े हैं बाहर, गाड़ियाँ पड़ी है, तो देखो उनका धनी तो कोई है नहीं क्योंकि रोड के किनारे पड़ी है। तो उनके बारे में भी बात करेंगे। पहले हमारे लोकल किसान मित्रों के बारे में बात कर लेते हैं, जो कि देवड़ा जी आपके कार्यकर्ता ही है, आपके अपने क्षेत्र के लोग हैं जिन्होंने आपको जिताया है। अब बेचारे ये जो लोकल क्षेत्र के किसान हैं, इस भीड़ भड़ाके के चक्कर में अब मजबूरी इनकी भी है। अब क्योंकि हमारे क्षेत्र में देवड़ा जी अपने क्षेत्र में जो लहसुन है काफ़ी कम उत्पादन, मतलब काफ़ी कम रकबा है लहसुन का अपने क्षेत्र में, तो किसानों के पास लहसुन भी काफ़ी कम बचा हुआ है। तो ऐसे में अगर वो 4-4, 5-5 बोरी के लिए 8-8 दिन रुके, ऐसा तो संभव है नहीं। तो वो भोले भाले किसान मोटरसाइकिल पर 2-2 बोरियां लेकर आते हैं। तो इसी कड़ी में अभी दो घटनाएं ऐसी हुई देवड़ा जी, जो अगर आप भी इस चीज़ को सुनेंगे तो आपका भी दिल बड़ा आहत होगा। एक जो हमारे बड़खेड़ा पंथ के किसान हैं, वो 8-10 दिन पहले की बात होगी, जब वो आ रहे थे लहसुन बोरी लेकर, और मंडी में जब उन्होंने गाड़ी चढ़ाई तो काफ़ी ज़्यादा एक ऊंचा स्लोप था। जैसे उन्होंने गाड़ी चढ़ाई, गाड़ी गिरी, बोरिया समेत उनकी टांग पे गिरी, पूरी टांग की हड्डी बाहर आ गई। देवड़ा जी आप सोचो, मंडी की अव्यवस्थाओं के चलते बेचारे उस किसान की ज़िंदगी किस तरीके से ख़राब हो गई, उसकी टांग टूट गई है, हड्डी बाहर आ गई है। वो तो सिर्फ 2 बोरी लहसुन बेचने आए थे और 2 बोरी के चक्कर में 10 बोरी जितने पैसे आज उनके अस्पताल में लग गए, उनका भी कुछ नहीं हुआ है। थोड़े दिन गुजरते हैं और एक आदरणीय किसान मित्र जो कि आते हैं, वो भी 2 बोरियां लेकर आते हैं, और काफ़ी ज़्यादा जो भीड़ भड़ाका हल्ला शोरगुल रहता है मंडियों में, 1000 से 1500 मोटरसाइकिलें आ रही है। तो उस हड़बड़ाहट में जो किसान मित्र थे उनको पता नहीं, जैसा कि मैंने भी जो रिपोर्ट समाचार में ही पढ़ा था कि उनको एक हृदयघात हो गया, यानी कि हार्ट अटैक आ गया उस भीड़ भड़ाकों को देखकर, और वो वहीं किसान मित्र वहीं उनका देहांत हो गया।
देखो भाई साहब, आपकी मंडी में क्या क्या कांड हो रहे हैं। एक बेचारे किसान की टांग टूट रही है, एक का मंडी में वहाँ पर लहसुन बेचने आ रहा है वो किसान मित्र, और उनका वहाँ देहांत हो गया है। इन भोले भाले किसानों की आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं है देवड़ा जी, और आज इस चैनल के माध्यम से मैं उठा रहा हूँ। तो मेरा उद्देश्य यही है, आप जितना जल्दी हो सके इन मंडी की व्यवस्थाओं को सुधार करवाइए। अब आप देखिए, आपके सामने मैं कैमरे में वीडियो क्लिप लगा रहा हूँ, ये 3 छपरे हैं। इन 3 छपरे में से ये जो बीच वाला छपरा है ये तो किसी भी काम का नहीं है। यहाँ पर हल्की भी बरसात होती है तो पूरा तो चद्दर इसका फटा हुआ है। उसके बाद आसपास की जो हवा चलती है तो जो लहसुन चद्दर शेड में रहती है वो लहसुन भी गिल्ली हो जाती है। और किसान बेचारा 6 महीने मेहनत करता है, उसके बाद जब मंडी में लाता है और मंडी में जब फसल गिल्ली हो जाती है वो बड़ा दर्द देती है। और ऐसा बहुत सी बार हुआ है, मैंने बहुत सी बार वीडियो बनाए हैं, किसानों की जो फसल है, लहसुन की फसल बिल्कुल गिल्ली हो चुकी थी, क्योंकि बारिश का तो कभी भी आ जाती है अकस्मात, इसका कोई भरोसा तो है नहीं। तो देवड़ा जी कैसे भी करके, हाँ मैं भी ये सुन रहा हूँ, हाँ कुछ कमेंट कर रहे हैं मेरे मित्र की भैया मंडी का कहीं बाहर जाने वाली है जलोदिया मगरे पर। देखो मैं ये चीज़ें आज से नहीं भैया 10 साल से सुन रहा हूँ, ये 10 साल में अभी तक नहीं गई है, तो आने वाले 10-20 सालों में भी नहीं जाने वाली है। मंडी का थोड़ा सा विस्तारीकरण करिए, ये जो चद्दर शेड है इनको हटाइए, इनको चद्दर शेड को थोड़ा सा बड़ा करिए। आरसीसी है बिल्कुल जर्जर हो रही है, सिर्फ रिपेयरिंग कर दी गई है और किसी भी दिन बड़ा हादसा वहाँ पर हो सकता है। थोड़ा सा आरसीसी की ओर भी ध्यान दिया जाए, चद्दर शेडों को बड़ा से बड़ा किया जाए, किसान को कम से कम इंतज़ार करना पड़े ऐसी व्यवस्था है देवड़ा जी आपको करना चाहिए। क्योंकि जो किसान मित्र है 10-10 दिन 8-8 दिन अगर मंडियों में इंतज़ार करेंगे तो उनके बीवी बच्चे हैं, घर गृहस्थी है, खेती बाड़ी है, फिर वो कैसे संभालेंगे। 10 दिन अगर माल बेचने जाएंगे, 10 दिन कैसे इंतज़ार कर सकता। मैं तो कहता हूँ किसान एक दिन में माल बेचकर फ्री होना चाहिए। ठीक है, यथा परिस्थिति अगर अच्छा उत्पादन हो रहा है तो बढ़िया अच्छी बात है, पानी की अच्छी व्यवस्था हुई है सरकार के राज्य में, आपके राज्य में पानी की अच्छी व्यवस्था हुई है सब पूरे मध्य प्रदेश में, तो अच्छा उत्पादन आ रहा है। जब उत्पादन ज़्यादा आ रहा है थोड़ा सा मंडियों के बाहर लाइन लगेगी, ठीक है मानते हैं, पर कम से कम 2 दिन से ज़्यादा नहीं लगना चाहिए फसल बेचने में। ये किसानों की मुख्य समस्या है। इसके अलावा किसान मित्रों आपकी क्या समस्या है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। देवड़ा जी जितना जल्दी हो सके आप मंडी का विस्तारीकरण कराइए, लोकल वर्सेस बाहरी की जो लड़ाई है इस लड़ाई को ख़त्म करिए। ये मैनेजमेंट आपका गड़बड़ है और किसान किसान का दुश्मन बना हुआ है, क्योंकि जो लोकल क्षेत्र के ऐसा मानना है जो बाहर वाले आ रहे हैं इनके चक्कर में हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है, हमें ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ता है, हमें मोटरसाइकिल ले लेकर लहसुन बेचने जाना पड़ता है 2-2 बोरी, और उधर बाहरी वाले इनसे परेशान है मोटरसाइकिल वालों से कि ये 1000-1500 मोटरसाइकिल आ जाती है और हमें और 8-8 10-10 दिन इनकी वजह से इंतज़ार करना पड़ रहा है। तो किसान किसान का दुश्मन मत बनो, बाहर वाले लोकल वाले सब आप भाई भाई हो, किसान हो, सब मिल के रहो और समस्याओं को जो जनप्रतिनिधि है इनके सामने उठाओ, समस्या के समाधान पे फोकस करो मित्रों, आपस में लड़ो मत। कोई लोकल बाहरी नहीं होता है, किसान किसान होता है, किसान स्वतंत्र है, देश की कोई सी भी मंडी में अपनी लहसुन बेच सकता है, इसमें कोई दो मत की बात नहीं है। किसी भी प्रकार का मतभेद मनभेद किसान मित्रों आप नहीं रखें। ये हुई पिपलिया मंडी की बात देवड़ा जी। उम्मीद करता हूँ और मुझे पूरा विश्वास है आप जिस प्रकार से काम करते हैं, जिस प्रकार से आपकी कार्य करने की शैली है, मुझे उम्मीद है आप पिपलिया मंडी पर ज़रूर नज़र डालेंगे और पिपलिया मंडी का आप उद्धार करेंगे, क्योंकि आपकी क्षेत्र की प्रसिद्ध प्राचीन मंडी है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इसको जल्द ही से जल्द फोकस में लेंगे और तुरंत इसके विस्तारीकरण पर आप फोकस करेंगे। जो किसानों को समस्याएं हो रही है थोड़ी सी इन पर आप नज़र डालेंगे। थोड़ा सा मैं एक और निवेदन करना चाहूँगा मंडी के क्षेत्र से ही, मंडी में थोड़ी सी साफ सफाई की बड़ी कमी देखने को मिलती है। थोड़ा सा ये मैनेजमेंट से मेरा निवेदन है कि थोड़ा सा साफ सफाई पर फोकस करें। काफ़ी ज़्यादा किसान मित्र मिलते हो, बोलते हैं शिवराज जी कॉम्प्लेक्स की क्या हालत है, हमारे नहाने की इच्छा नहीं होती ऐसी साफ सफाई कर रही की, मतलब इतनी गंदगियाँ है पूरी मंडी में। जैसे कि लहसुन है तो लहसुन के काफ़ी ज़्यादा छिलके रहते हैं, उड़ते रहते हैं, उस कारण से थोड़ा सा थोड़ी बहुत गंदगी होना वहाँ लाजमी बात है, क्योंकि लहसुन के जो छिलके हैं काफ़ी ज़्यादा उड़ते हैं, पर फिर भी थोड़ा सा सफाई पर फोकस कराया जाए, मेरा यह निवेदन है। ये थोड़ी सी मुख्य समस्या थी मंडी का विस्तारीकरण को लेकर। आप जल्दी से जल्दी थोड़ा सा मैनेजमेंट अच्छा बिठाओ और किसानों का इसमें कम से कम समय लगे और अपनी फसल बेच के जाए, ऐसी व्यवस्था कराए। दूसरी बात, सोयाबीनों का भाव इस वक्त क्या चल रहा है भैया? 4000, 4200, 4300 भाव चल रहा है देवड़ा जी। ये भाव तो 2014-15 में भी थे, तो क्या 10 सालों में महंगाई नहीं बढ़ी क्या? किसान ये पूछता है। आज 6% की दर से सालाना महंगाई बढ़ती जा रही है, तो किसानों की जो सोयाबीन फसल है इसके दाम क्यों नहीं बढ़ रहे? ये सोयाबीन की फसल 12,000 रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिकी थी, आज 12,000 से गुड़क कर ये 4,000 पर आ गई है देवड़ा जी। किसान कैसे पूर्ति करेगा क्या? या तो फिर आप एक चीज़ कर सकते हो कि भैया सोयाबीन बोना बंद कर दो, आप ऑफिशियली बोल दो कि हमारा मध्य प्रदेश सोया स्टेट है, अब है नहीं ये था कर दो कि सोयाबीन बो ही मत, या तो ये कर दो, या फिर कम से कम 6,000 रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से सोयाबीन का भाव किसानों को मिलना चाहिए, ऐसी व्यवस्थाएं आप कीजिए। मध्य प्रदेश सरकार से मेरा निवेदन है, मध्य प्रदेश सोया स्टेट के नाम से जाना जाता है, तो यहाँ पर सोया स्टेट जिस नाम से जाना जाता है और जिन्होंने इसके लिए मेहनत करी है, उन किसान मित्रों की जो दुर्दशा है वो आज बिल्कुल निंदनीय है। बहुत किसान आज जो मंडी में सोयाबीन बेचने आ रहे हैं, बड़े खून के आंसू रो रहे हैं किसान मित्रों।
कि ये हालतें देखकर मेरे से रहा नहीं गया है। और किसानों के लिए ये जो किसानों की समस्या है, मध्य प्रदेश शासन के सामने मैं आवाज़ उठा रहा हूँ। एक तो ये दुनिया भर के जो पाम तेल आप आयात कर लेते हो, आप पहले तो अपना एक मैनेजमेंट सेट करो कि अपने जो देश के किसान हैं इनके पास कौन कौन सी फसलें हैं और कितनी मात्रा में है, क्या इससे हमारी पूर्ति हो सकती है। अगर पूर्ति हो सकती है तो तमाम प्रकार के जो आयात आप आने दो आने दो, विदेशों से चीज़ें मंगा रहे हैं, इनको तुरंत प्रकार से ठप कराओ। हमारे देश में जो फसल है इनका क्या क्या किस क्षेत्र में फ़ायदा हो सकता है, पहले इनका 6000 रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से सोयाबीन का दाम मिलना चाहिए। ये कैसे मिलेगा ये तय मध्य प्रदेश सरकार करेगी। बस सोयाबीन का भाव 6000 प्रति क्विंटल मिलना चाहिए। 6000 रुपये प्रति क्विंटल मिलेगा तो ही किसान के जेब में कुछ चंद रुपए बच पाएंगे, वरना 4000 रुपये में तो देवड़ा जी ये जो किसान मित्र है, देखो जो किसान मित्रों आपसे निवेदन है, जो सोयाबीन में कितना खर्चा आता है, कितना बीज लगता है, कितना लागत आती है और जब मंडी में बिकती है 4000 के भाव से तो कितनी बचत होती है, ये थोड़ा सा एक लेख लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में, ताकि हमारे देवड़ा जी उस चीज़ को पढ़ सके। तो मेरा मानना है 4000 में अगर सोयाबीन बिकती है तो कुछ भी नहीं होने वाला है। एक समय था जब 14-15 में सब सोयाबीन का उत्पादन होता था, 5 से 6 कुंटल प्रति बीघे का हो जाता था, और आज जो सोयाबीन की फसल है ज़मीन को भी खाती जा रही है। आज इसका उत्पादन 3 कुंटल प्रति बीघे पे आ गया है और हमारे मल्हारगढ़ विधानसभा क्षेत्र में 2-2.5 कुंटल से ज़्यादा का उत्पादन नहीं निकल रहा है। देवड़ा जी थोड़ा सा सोचो, विचारो, इन किसानों के बारे में भी सोचो। इन किसान मित्रों ने, इस मल्हारगढ़ विधानसभा के किसान मित्रों ने, क्योंकि इस मल्हारगढ़ विधानसभा क्षेत्र में 95% किसान मित्र है और उन्होंने आपको बिल्कुल दिल खोल के वोट दिया है, टॉप 10 में आपको पहुंचाया है, क्योंकि 59,000 मतों से आपको जिताया है इन किसान मित्रों ने। तो आपका फर्ज बनता है एक तो सोयाबीन के दाम इन किसान मित्रों को मिले, और दूसरी बात ये पिपलिया मंडी की जो व्यवस्था है इनमें जल्दी से जल्दी आप सुधार करवाएं। बाकी मेरी वाणी के द्वारा अगर किसी को कुछ भी बुरा लगा हो तो मैं माफ़ी चाहता हूं। बाकी निवेदन किसान मित्रों यही करना चाहता हूं, वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, अपनी समस्याएं कमेंट में बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी प्रकार की जो आपके हित की बात रॉयल किसान चैनल पर की जाती है इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिए और इस वीडियो को जितना हो सके, जितने भी आपके पास कॉन्टैक्ट लिस्ट है उनमें शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।